असलाम अलेकुम और हेलो आज के इस स्पेशल शो में मैं आपको धेर सारा वेलकम करता हूँ और आज का शो स्पेशल इसलिए क्योंकि हमारे साथ मौजूद है आज दुनिया के सबसे बड़े स्टार यानी सूपर स्टार जो के बहुत अरसे से यहां बहरिया टाउन में रह रहे थे लेकिन इस बात का किसी को पता ही नहीं था सिवाए कुछ लोगों के जिन में से एक लकी इनसान मैं हूँ तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और मिलवाते हैं आपको आज के गैस से सर तैंक यू तैंक यू बड़ी मुच शारू खान साब आपका बहुत बहुत शुक्रिया के आप मेरे छोटे से शो में आए आपने मुझे इजद बख्षी यह आपका बड़ा पन है अमीजान हमेशा कह करती थी के कोई भी शो चोटा नहीं होता और जो शो चोटा होता है वहाँ शारू खान के भी जाता ही नहीं अरे थैंक यू सर आप इतनी इजद दे रहे हैं मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे थैंक यू मंचिन नाट अच्छा सर पहला सवाल obviously मेरे माइंड में भी यही है और देखने वालों के माइंड में भी यही होगा कि आप बहरिया टाउन कब और कैसे शिफ्ट हुए बात कुछ ऐसे है कि आज से कोई तीन साल पहले मुझे कराची आना हुआ अपनी फुपो से मिलने के सलसले में नराश हुआ मैं लेकिन अब क्या करें जो उपर वाले को मन्सूर मैंने उसी वक्त वापसी के टिकट करवाई और जब प्लें कराची शेहर के उपर से गुजर रहा था तो मैंने देखा कि पूर्या शेहर रोष्णियों में जग मकार है लेकिन फिर अचानक से लाइट चले गई जी सर ऐसा तो होता रहता है या वो तो होता रहता है लेकिन फिर अचानक से मैंने क्या देखा कि शेहर की एक साइड पर अभी भी लाइट बागी थी मैं उसी वक्त पाइलेट की पास पहुँच किया और मैंने पाइलेट से पूछा कि ये जो रोशनी है, ये क्या है तो मुझे पाइलेट ने बताया कि ये BTK है BTK SRK तो मैंने सुना था लेकिन ये BTK BTK मुझे समझ नहीं आया इसलिए मैंने पाइलेट से कहा कि अभी इसी वक्त फॉरण प्लेट को उतारा जाएं क्योंकि मुझे BTK जा के देखना है फिर क्या होँ सर? फिर क्या होना था? एरपोर्ट से बाइड निकले तो हमारे पास दो रास्ते थे एक सो रापकोट वाला और एक मलीर केंट वाला मलीर केंट वाला थोड़ो सा चोटा है तो हमने वहां से सफर शुरू किया और कुछ ही देर में हम लोग हाइवे से होते होए बहरिया टाउन पहुच गए मगर हम जब रास्ते में थे तो मैंने जमीन.com पर ही स्पोर्ट्स विलाज में एक घर रेंट पर बुक कर लिया अरे सर क्या बात है सरी तरी स्पीड सिम्रन दुनिया में आगी पढ़ने के लिए स्पीड बहुत सरूरी होती है सिम्रन? ने ने सर मेरा नाम उमर है उमर उमर तो मेरी भी बहुत हो गई जैसे ही बहरिया टाउन में पहुचा मैंने अपने डीलर से कहा जिसका नाम आतिफ था कि मुझे फॉरण से मेरे विला की तरफ ले चलो तो फिर सर कहां लिया आपने विला? सिम्रन चुप सिम्रन चुप तुम्हे जल्दी किस बात की है? बता तो राउंड चुप करके सुनो चुप तो एजन्ट मुझे मेरे विला पर ले गया और क्या ही शानदार किसम का विला था इतना बड़ा पूरे दो सो गस का और तुम जानती हो अंजली उसका रेंट क्या था समर्न मेरे आंखों मे देखो समर्न और बताओ मुझे के उस विला का रेंट क्या था समर्न सर यह कोई यानि पचास हजार होगा पचास हजार थो बनता है हाँ पगले सिर्फ बीस हजार रुबे पूजा इतना बड़ा बंगला सिर्फ पीस हजार रुपे में ना दाएं देखा ना भाएं और उसी वक्त डील दन कर दी और अज तक मैं खुशी-खुशी अपने विला में रहता हूं किसी किसम कोई प्राप्लम नहीं है मुझे अरे वाद सर यह तो कमाल हो गया यानि I'm really, really very happy for you sir थैंक यू राहुली, थैंक यू नहीं नहीं सर राहुली भी चलेगा हाँ, no problem तो सर आप इतने अर्से से बेरियर टाउन में रह रहे हैं तो आपका experience कैसा रहा यहां रहने का यह प्लीज बताएगा कमाल का experience, कमाल का 24 घंटे पानी आता है बिजली आती है लेकिन अगर कोई नहीं आता तो वो सिर्फ एक कामवाली है कामवाली का बेरियर टाउन में मिलना थोड़ा मुश्किल है खेर, सारा दिन यहां से वहां में फिरता रहता हूँ without any वजा कभी गाड़ी में, कभी पैदल ना मबाइल चोरी होने का डर और ना ही किड्नैप होने का डर बहरियर टाउन कामाल की जगा है जी सर, ये तो है बहरियर टाउन यानि कमाल की सोसाइटी है इसमें तो कोई शेक नहीं लेकिन एक और बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि इतने अर्से से आप यहां बहरियर टाउन में रह रहे हैं तो यकीन आपने बहुत सारे दोस्त भी बनाए होंगे यहां बहुत प्यार करते हैं जहां जाता हूँ मुझे अपने सीने से लगा लेते जाहर है सर, आप शारू खान है आपसे नहीं कोई दोस्ती करेगा तो क्या मुझे करेगा क्या बात करतें सर आफ भी और मैं भी अपनी बहाँ को खौल के अपने से नेजर स्टाइल में पूरे बहरिया को अपनी तरफ पुलादा हूँ बहरिया बहरिया आ आ सर, एक बड़ा ही इंट्रेस्टिंग पॉइंट है आपने अपने डीलर का नाम बताया आतिफ तो आतिफ का सुनके मेरे जहन में एक सवाल आए कि आपने कभी अपने फिल्मों में आतिफ को ऐस अ सिंगर नी इस्तमाल किया यानि आपकी फिल्मों में आदिफ का कोई गाना देखने को नहीं मिला तो इसकी क्या कोई खास वज़े है बात कुछ ऐसी है ब्रेम के जब मैंने ये विला लिया रेंट पर तो तब 3 प्लस 3 चदरा था यानि 3 प्लस 3 यानि तीन महीने का रेंट और तीन महीने का स्क्यूरिटी डिपासिट और उसके बाद मुझे डीलर की कमिशन भी देनी पड़ी तकरीबं डेड़ लाग रपे का मुझे ये विला पड़ा और आतिफ असलम देता है तकरीबं दो लाग रपे एक गाना गाने के तो अब मेरे पास सिर्फ यानि पचास अजार रपे पड़े थे, ज्यादा पैसे मेरे पास थे नहीं, इसी वज़ा से आतिफ को मैं अपने फिल्म में नहीं ले सका, वो तो ठीक है सर लेकिन आप तो शारू खान है, S.R.K. फ्रॉम इंडिया दे बिगस्ट एक्टर इन दे व गरीब हैं, मैं भी, मैं भी गरीब हू राज पाकिस्तान में, कहरी बात, चलें सर, I seriously wish you all the best, आप जब तक यहां बहरिया टाउन में रहें, उपर वाला करें कि आपका यह जो स्टेय है, यहां पर यह बहुत ही शानदार हो, और in case अगर कोई प्रॉबलम होती है, तो आप की management को बता सकते हैं, और वैसे भी sports will us में तो और भी बहुत से actors रहते हैं, जैसे एकराजीज, हारिस वहीद, शमून अबासी, आप उनको भी बता सकते हैं, वो तो आपकी की field के हैं, Okay, okay, thank you, mention not sir, तो यह था जी, आज का show, मुझे उमीद है कि आपको पसंदाया होगा, और मज़े की बात यह कि हमारे next show के जो guest हैं, उन्हें भी आप बड़ी एची तरह से जानते हैं, मा, मैं आगया मा, जी हाँ, हमारे show में आने वाले हैं, रितिक रोशन, लेकिन उनकी एक छोटी सी request है, उनका कहना यह है, कि उनके मुलक में उनकी बहुत ज्यादा इज़त है, जाहर है पूरे दुन्या में उनकी इज़त है, और वो उस channel पर जाते हैं, YouTube के, जिस पर कम से कम पांच या दस हजार सब्सक्राइबर्स हों, और अभी unfortunately मेरे channel पर सिर्फ तेरा सो सब्सक्राइबर्स हैं, इसलिए अगर, क्या बात हुई करें, मैं भी तो इस show में आया हूँ, मेरी कुछ दख नहीं है, क्या, नहीं सर, ऐसी बात नहीं है, आप फजूल में नराज हो रहे ह आप तो बहरिया टाउन में रहते थे, तो आपको अप्रोच करना, इस studio में लेकर आना थोड़ा असान था, अब रितिक रोशन साब कह रहे हैं, कि अगर 5000 या 10,000 सब्सक्राइबर्स होंगे, वो तभी आएंगे, अब आप बताएं, मैं क्या करूँ, माँ मैं वापस जा रह में तो पर जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, उनसे डांस पी करवाँगा है, और नहीं यार, टू भी आउनस, सेरिसली, इस तरह की वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, और आप जब सपोर्ट करते हूं तो बहुत, बहुत होसला अवजा होती है, मेरा दिल चाहता है, मैं ज्यादा से ज्यादा और अच्छे से अच्छा कॉंटेंट जो है, वो प्रोड्यूस करूँ आपके लिए, और अगर आपका कोई आईडिया है ना, वीडियो को लेकर, कि मैं फ्यूचर में किस तरह की वीडियो बनाऊं, तो वो भी मुझे कॉमें उसमें जरूर बताईएगा, अपना ठेर सारा खियाद रखें, दौाओं में याद रखें, मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ, दिस इतो मैं फारूक, साइनिंग आप